आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
लॉकडाउन के बावजूद भी चोरी की वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही। थाना हरिपर्वत क्षेत्र राजामंडी स्टेशन के पास खड़ी अधिवक्ता की स्कॉर्पियो गाड़ी पर चोरों ने धावा बोल दिया। चोर गाड़ी को ईंटों पर खड़ी कर चारों पहियों को लेकर गायब हो गए। लॉकडाउन के दौरान चोर चोरी की वारदातों को अंजाम देने से बाज नहीं आ रहे। चोरों ने थाना हरिपर्वत क्षेत्र राजामंडी स्टेशन के पास दिल्ली गेट चौकी से महज 200 कदम की दूरी पर खड़ी अधिवक्ता अमित कुमार की स्कॉर्पियो गाड़ी पर धावा बोल दिया। चोर गाड़ी को ईंटों से खड़ी कर चारों पहियों को खोल कर लेकर गायब हो गए।
पर्वत पे की है।
देखिए, मामला ये है कि मैं कल रात को नौ बजे के करीब मैं एटीएम पे आया था। जब एटीएम पे मैं आया हूँ, मेरे रास्ते में गाड़ी पंचर हो गई। मैंने गाड़ी को साइड से लगाया, गाड़ी को पंचर देखा तो मैंने गाड़ी में स्टेपनी को वो किया, स्टेपनी ख़राब थी जो रिपेयरिंग के लिए डली थी। स्टेपनी के अभाव में मैंने गाड़ी को यहीं पर लॉक कर दिया था। लॉक करके मैं घर चला गया कि मैं स्टेपनी कल मॉर्निंग में ला के गाड़ी को लेके चला जाऊँगा। सवेरे मुझे सूचना मिली कि मेरी गाड़ी में कुछ क्षति पहुँची है। मैंने जब यहाँ पे आके देखा तो मेरी गाड़ी के चारों पहिए गायब हैं, गाड़ी ईंटों पे खड़ी हुई है। कुछ अज्ञात चोर या शातिर बदमाश कुछ भी कह सकते हैं, उन लोगों ने आके गाड़ी के चारों पहिए मेरे निकाल लिए हैं।
दरअसल अधिवक्ता अमित कुमार एटीएम से पैसे निकालने के लिए राजामंडी स्टेशन पर बने एसबीआई के एटीएम पर पहुँचे थे। तभी गाड़ी पंचर होने पर कोई मैकेनिक न मिलने के चलते गाड़ी को स्टेशन के पास ही पार्क कर दिया। इस दौरान अधिवक्ता गाड़ी से जरूरी सामान अपने साथ ले गए। सुबह पहुँचने पर गाड़ी को देखा तो अधिवक्ता की साँसें थम गई।
लगाई थी आपने।
मैंने गाड़ी ये दिल्ली गेट चौकी से राजा मंडी रेलवे स्टेशन के बीच की रोड है, मैंने यहाँ पे गाड़ी को लगाया था।
तो उस दौरान किसी को कोई सूचना दी गई थी कि जब गाड़ी आपने यहाँ खड़ी करी थी?
नहीं, उस समय मैंने सूचना नहीं दी थी। यहाँ कुछ लोग निकल रहे थे जिन्होंने मेरे को बोला था कि गाड़ी इस समय पंचर का कोई नहीं मिलेगा, आप गाड़ी से कीमती सामान निकाल के गाड़ी को लॉक करके जाइएगा। उनकी इस बात को सुनकर मैंने गाड़ी में से अपना कीमती सामान, मेरा वॉलेट पड़ा हुआ था, मोबाइल था, मैंने वो सब निकाल लिया था और गाड़ी को लॉक कर दिया था कि मॉर्निंग में आके मैं टायर चेंज करके गाड़ी को लेके चला जाऊँगा।
सूचना कितने बजे मिली आपको चोरी की गाड़ी?
मेरे को सूचना करीब नौ बजे के करीब सवेरे मिली है।
तो इस संबंध में कोई शिकायत की गई हो उच्च अधिकारियों से?
मैंने मैं इस समय चौकी इंचार्ज साहब को मैंने इसके बारे में जानकारी दी हुई है। मैं प्राथमिकी दर्ज कराने के लिए अपना प्रार्थना पत्र थाने पर दे रहा हूँ।
अधिवक्ता का कहना है कि चौकी से महज 200 मीटर की दूरी पर खड़ी गाड़ी में इस तरीके की घटना होना किसी सोची समझी साजिश की तरफ इशारा करती है। रात के समय लॉकडाउन होने पर स्थानीय पुलिस और जीआरपी पुलिस का भी गश्त यहां लगा रहता है। बावजूद इसके चोर पुलिस की आँखों में धूल झोंक कर वारदात को अंजाम दे गए। अधिवक्ता द्वारा मामले की शिकायत थाना हरिपर्वत पुलिस से की गई। पुलिस ने शिकायत पत्र लेकर घटनाक्रम के पास लगे सीसीटीवी कैमरे को खंगालना शुरू कर दिया। थाना अध्यक्ष हरिपर्वत अजय कौशल का कहना है कि मामले में जांच की जा रही है, जल्दी शातिर चोर पुलिस की गिरफ्त में होंगे। सी न्यूज के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।